हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये घी बनाने के बाद जो अक्सर एक ब्राउनिश सा पार्ट बच जाता है ना, जिसे अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से जाना जाता है, बट काफ़ी जगह पे मैंने देखा है इसकी अलग अलग डिशेस बनती है और काफ़ी जगह पे इसको फेंक दिया जाता है। लेकिन ये एक्चुअली बहुत अच्छा वे प्रोटीन होता है जो कि ग्रोइंग किड्स के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ इसकी, जो कि बनानी भी बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे मैंने जितना मेरे पास ब्राउन पार्ट था जो उतना उसी के बराबर मैंने यहाँ पे सूजी ली है। कोशिश कीजिए बारीक वाली सूजी लीजिएगा। और उसमें मैंने इसमें थोड़ा सा दूध डाल दिया है। दूध हमें इतना डालना है जिससे कि सूजी जो है हमारी अच्छी सी भीग जाए। दोनों की क्वांटिटी हमारी इक्वल होनी चाहिए। आपकी सूजी की क्वांटिटी ज़्यादा भी हो सकती है, लेकिन जो आपका ब्राउनिश पार्ट है ना उससे कम नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा ही होनी चाहिए। तो बस हमने सूजी को 10 से 15 मिनट के लिए भीगने के लिए रख देना है, जिससे कि ये फूल जाती है। जितना आपने इसमें दूध डाला था ना वो सारा ये ऑब्जर्व कर लेती है और बहुत अच्छे से सॉफ्ट से बन जाती है। तो उसके बाद हम एक पैन लेंगे। पैन में हम सबसे पहले ऐड कर देंगे ये जो घी का वे प्रोटीन बचा हुआ है, क्योंकि ये मैंने बना करके कल मैंने घी बनाया था तो इसको बना करके मैंने फ्रिज में रख दिया था, तो इसलिए अभी ये थोड़ा हार्ड है। तो इसको थोड़ा सा मैं एक नॉर्मल टेम्परेचर पे ले आएंगे और साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे जो सूजी हमने सोक करने के लिए रखी थी दूध के साथ में। दोनों को डाल करके हमने मीडियम फ्लेम रखते हुए अच्छे से पका लेना है। धीरे धीरे जैसे ये मेल्ट होना शुरू होता है अपने आप घी छोड़ना शुरू कर देता है। आपको एक्स्ट्रा घी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली ये भी घी का ही पार्ट होता है, लेकिन कुछ ऐसा पार्ट होता है जो कि अच्छे से मेल्ट नहीं हो पाता है और अलग से बच जाता है। इसका फ्लेवर भी थोड़ा सा डिफरेंट होता है, लेकिन ये काफ़ी हेल्दी होता है। तो ग्रोइंग किड्स जो हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा होता है। जैसे कि जिम वगैरह में लोग एक्स्ट्रा वेइंग प्रोटीन खाते हैं ना, वो इसी का ही एक पार्ट होता है। तो बस इसमें हमें थोड़ी सी चीनी ऐड कर रही हूँ। चीनी आप अपने फ्लेवर के अनुसार इसमें ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो चीनी की जगह पे गुड़ का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो फिर से हम पकाएंगे। जैसे ही चीनी मेल्ट होगी ये भी थोड़ा सा पानी छोड़ेगी, तो इसे हमें बिल्कुल ड्राई फॉर्म तक पका लेना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 10 से 15 मिनट में बहुत अच्छे से हमारा एक फॉर्म, एक बेस बन करके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं जितनी हमने सूजी ऐड करी थी उसी के इक्वल रेशो में मैं यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट ऐड कर रही हूँ। बहुत इजीली आपको मार्केट में मिल जाता है ये। तो बस इन सबको अच्छे से हम फिर से मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पे कुछ मैं चॉप्ड ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ। आप अपनी चॉइस के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप का बॉक्स लिया है। आप स्क्वायर भी ले सकते हैं या फिर जिस भी शेप में आप इसको बनाना चाहते हैं उसमें आप एक उस तरह का कंटेनर ले लीजिए। आप चाहें तो उसको लड्डू की फॉर्म में भी बना सकते हैं, लेकिन इसको हमें गर्मा गर्म ही ट्रांसफ़र करना है क्योंकि ये अच्छी शेप लेगा जब हम इसको गर्मा गर्म ही ट्रांसफ़र कर देंगे।
उसके बाद इसको हम ऊपर से अच्छे से फ्लैट कर देंगे ताकि इसकी एक अच्छी सी शेप आ जाए। फिर चाहे आप इसको रूम टेम्परेचर में छोड़ सकते हैं, अगर आपका टेम्परेचर ठंडा है, अगर गर्म है तो आप इसको फ्रिज में रख दीजिए, जिससे ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। तो अब ये बिल्कुल सेट हो गया है। इसको डीमोल्ड करके हम अपनी मनपसंद शेप में कट कर लेंगे और ऊपर से ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश कर देंगे। आप डेली इसको खा सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, दूध के साथ खाइए, बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है ये। तो इस तरह की और भी डेली healthy recipes देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं कोशिश करती हूँ डेली आपके साथ एक हेल्दी रेसिपी शेयर करने की। तो मिलते हैं कल एक और नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye and take care. और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।